अभी देख रहे हैं ये सारे Diffuser का लाइन जो है स्टार्ट हो गया है ये Diffuser करने का। तो इसमें कोई इशू नहीं है, अब अच्छे तरह से चल रहा है। अब लीकेज कैसे होता है Diffuser में वो भी आपको दिखा देता हूँ। अगर इनकेस लीकेज होता है तो वो कैसे कम होता है, कैसे बंद होता है, क्या होता है, नहीं होता है, ठीक है। तो चलिए आपको लीकेज वाला चीज़ दिखाता हूँ। एक इसमें Diffuser लीकेज है, देखिए जैसे कि हम देख
Hello Friends, मैं दीपक आप सबको अपने Electrical Duniya चैनल पे स्वागत करता हूं। दोस्तों मेरे वीडियो आप रेगुलर देख रहे होंगे तो मैं अभी STP का एक प्लांट कर रहा हूं जिसमें अभी इलेक्शन कमीशनिंग चल रहा है। उसमें सारे प्रोसेस को आपको मैंने पहले भी दिखा चुका था इस STP को। और इस STP में आज के वीडियो में जो दिखाने वाले हैं वो है Diffuser को लगाने के लिए कैसे Diffuser लगा रहे हैं, इसका प्रोसेस क्या है लगाने के लिए और किस तरीके से लगाएंगे तो हमारा एक्यूरेट होगा और सही से लगाया जाता है Diffuser. इस वीडियो में हम लोग ने देख लेंगे। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आप हमारे चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगा सबसे पहले। तो दोस्तों लास्ट तक बने रहेगा, इसमें हम लोग पानी डाल के इसका एरिएशन करके भी देखने वाले हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये हमारा Diffuser है और Diffuser को कैसे सेट किया जाता है उससे पहले जो आपको ये दिख रहा है, एक वाशर दिख रहा है और एक क्लैंप दिख रहा है, ठीक है। ये वाशर है और दो वाशर है और इसको पहले लगाने से पहले, मतलब पाइप में डायरेक्ट लगाने से पहले इस वाशर को इस Diffuser के अंदर हम लोग लगाते हैं। Diffuser के अंदर दोनों में लगा देंगे, उसके बाद ही लगाएंगे, क्योंकि अगर अच्छे तरीके से नहीं लगेगा ये वाशर तो हमारा क्या होगा, Diffuser लीक हो जाता है और लीक हो जाएगा तो हम लोगों को बाद में प्रॉब्लम होगी और फिर उसको बाद में जाके लगाना पड़ता है। इसलिए हमको क्या है कि इसलिए इस चीज़ों को पहले लगाएंगे। देखिएगा यहाँ पे लॉक आपको दिख रहा होगा दोनों साइड में, जिससे क्या हो जाता है वाशर जाके बैठ जाता है। ये लॉक है, ठीक है, एक साइड भी दिया और दोनों साइड में दिया है। तो इसको इस जगह पे अच्छे तरीके से अगर बैठा देते हैं तो ये हमारा जो वाशर है ये कहीं भी नहीं हिले डोलेगा और ये जाके सेट अच्छे तरीके से फिट हो जाएगा। दोनों में ऐसे ही लगा लेंगे और उसके बाद से जो देखने वाले हैं ये हमारा जो लॉक है, इस लॉक को क्या करते हैं कि इससे Diffuser को लॉक करते हैं। रिहाउ कंपनी का Diffuser हमारे पास है जो ये कंपनी ने बनाई है Diffuser को। इस क्या करते हैं, लॉक ओपन करने के बाद से यहाँ पे लॉक एक साइड में फिक्स करते हैं और दूसरे साइड में यहाँ पे क्लैंप करके इसको फिक्स कर दिया जाता है। हम लोग आपको इसको चल के जैसे पाइप में लगाना कैसे है इस चीज़ों को हम लोग देख लेते हैं। तो हम इस पाइप में लगाने के लिए Diffuser का आ गए हैं। ये देखिए दोनों होल है, ये दोनों होल जो है इस पाइप के लाइन में ये जो होल दिख रहा है यहाँ पे मैच होना चाहिए। अगर मैच नहीं होगा तो आपको रबड़ जो लगाए हैं वो भी रबड़ लगाए तो भी लीकेज हो जाएगा। अब आप ये देख रहे हैं लॉक, ये ऑलरेडी मैंने पहले से ओपन कर दिया है। अगर नहीं होता है तो इसको पेचकस के थ्रू में ओपन भी कर सकते हैं। इसी लॉक को हम लोग क्या करते हैं कि लगाना पड़ता है, फिक्स करना पड़ता है, ठीक है। तो ये चीज़ को देखिए, यहाँ पे पहले से हम ऑलरेडी साफ कर चुके हैं पाइप को, तो आप अगर साफ नहीं किए हो तो उसको कर लीजिएगा ताकि लीकेज में प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। ऊपर से रख के देखिए मैं होल मिला रहा हूँ, होल में होल में मिलाने के बाद से नहीं मिलेगा तो थोड़ा अप डाउन कर लेंगे उसको ताकि, और फिक्स करेंगे, देखेंगे कि हमारा होल मिल गया है। जैसे अंदाज़ा हमको लग जाता है कि ये होल मिल चुका है, जैसे फिक्स हो जाएगा तो आपको समझ में आ जाएगी अगर डिफ्यूज लगा है तो कि हाँ ये होल में होल मिल गया है। अगर होल में होल मिल जाएगा तो देखिए एक लॉक उस साइड हम लोग फंसाएं जैसे आपको दिखाया था, और दूसरा लॉक जो है हम लोग दूसरे साइड को फंसाएंगे, ये ऑटोमेटिक फंस गया। जैसे देखिए फंस गया। अब क्या करेंगे, इस चीज़ों को थोड़ा सा प्रेस कर देंगे, जैसे देखिए प्रेस कर दिए, अब बैठ गया। अब ये बैठ गया तो अब ये हिलने डोलने वाला बिल्कुल भी नहीं है। एक बार फिक्स कर दिए तो हिलने डोलेगा नहीं। अगर आपको लीकेज है तो आप उस समय हिला सकते हो, वो भी थोड़ा सा लूज करने के बाद में। ऐसे ही सारे जो डिफ्यूजर है उस डिफ्यूजर को हम लोग लगा लेंगे। जैसे इस में आपको क्या कहते हैं, पहले वाशर लगाना पड़ेगा और होल से होल मैच कराना ही पड़ेगा। ऐसे ही जो भी वाशर ये दिख रहा है, आप सभी भी डिफ्यूजर में वाशर को लगाना ही है। ऐसे ही हमारे पूरे इस लाइन में लगाएंगे और उसके बाद से इसमें पानी डालेंगे और पानी डालने के बाद, सीवरेज डालने के बाद से इसको एरिएशन हम लोग करेंगे, ठीक है। जैसे सब कुछ ऐसे ही देख रहे हैं कि आपको लगाने का सेम प्रोसेस है। अब जिसमें डिफ्यूजर लग चुका है उसमें हम लोग पानी सीवरेज भरते हैं और उसको स्टार्ट करते हैं, ठीक है।
ये भाई तो वीडियो बना के पैसा कमा के चक्कर में
बोलिए बोलिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए।
चैनल को सब्सक्राइब करिए।
चलिए अब जल्दी से आप चैनल लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।
Diffuser लगाने के बाद से हमने इस टैंक में पानी ले लिया, क्योंकि Diffuser लगाने के बाद से हम ज़्यादातर इसको ड्राई नहीं छोड़ सकते, इसलिए पानी लेना टैंक में बहुत ही ज़रूरी है Diffuser लगाने के बाद से। अब इस चीज़ को क्या करते हैं, हम लोग एक बार एरिएशन करते हैं और फिर देखते हैं। तो ब्लोअर चालू कर चुका हूँ। ब्लोअर चालू करने के बाद से ही आप एरिएशन को देख रहे हैं कि पूरे टैंक में एक कैसे एक बराबर ही एरिएशन हो रहा है और अच्छे से एरिएशन हो रहा है। पर क्या है कि इसमें कुछ Diffuser लीकेज हो जाता है, क्योंकि अच्छे से अगर फिट नहीं होता है तो कुछ Diffuser लीकेज हो जाती है। इसमें भी कुछ Diffuser लीकेज है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ।
देख रहे हैं कि यहाँ पे Diffuser का जो लाइन देख रहे हैं लीकेज में एक दो तीन चार पाँच, पाँच नंबर पे जो है वहाँ पे देखिए आपको एक लीकेज का इशू आ रहा है। जैसे मैं आप दोनों के बीच में, जैसे उससे पहले देखेंगे तो इसके बीच में बुलबुला नहीं आ रहा, पर इस दोनों के बीच में देखिए बुलबुला आ रहा है, यानी कि इसमें ये लीकेज है, इसको फिट करेंगे। और ये है जो इसमें भी लीकेज नहीं, फिर उसमें लीकेज आ रहा है, जैसे उसके बगल में भी देख रहे हैं आपके बीच में जल्दी जल्दी से हो रहा है, वो नहीं होना चाहिए। अगर वैसा हो रहा है तो हमारे Diffuser में लीकेज है। तो इसको करने के लिए कैसा है कि फिर से फिटिंग क्या होता है, होल को अच्छे से फिटिंग नहीं हुआगा
तो वो गड़बड़ हो जा रहा है। इसके वजह से उसको क्या जाएंगे, फिर थोड़ा सा जो लॉक उसका था उसको ओपन करके फिर फिट करके फिर लॉक को लगाएंगे तो जो भी लीकेज होगा वो प्रॉब्लम वो सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले। तो मैं STP से रिलेटेड ऐसे ही वीडियो बनाते रहता हूँ, तो हमारे चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा ही, ठीक है दोस्तों। चलिए अब हम वीडियो को ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।